Silky का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Silky का इस्तेमाल adjective के रूप में किया जाता है और इसका अर्थ होता है सिल्क के जैसा या सिल्क का बना हुआ, यानी कि रेशमी, कोमल, नर्म, चिकना, रेशम के समान कोमल, यानी कि रेशम के जैसा कोमल या रेशम जैसा। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि इस कपड़े में रेशमी बनावट है तो आप कहेंगे this cloth has a silky texture, this cloth has a silky texture. या अगर आप ये कहना चाहें कि उसके बाल बहुत लंबे और रेशमी थे तो आप कहेंगे her hair was very long and silky, her hair was very long and silky. या अगर आप ये कहना चाहें कि एक बिल्ली के रेशमी फर होते हैं या रेशम के जैसे कोमल फर होते हैं तो आप कहेंगे a cat has silky fur, a cat has silky fur.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।